नमस्कार मैं हूँ प्रनवराज और आप देख रहें न्यूज फोर नेशन आठ बज चुके हैं और इस वक्त हम मौजूद हैं पटना के महाबीर मंदिर में और आप देख सकते हैं कि आरती का समय हो चुका है आरती जो है वो चल रही है लेकिन हम आपको इस ओर दिखाएंगे कि जो हनुमान मंदिर है कोरोना वायरस को लेकर के काफी कह सकते हैं कि जो हनुमान मंदिर प्रबंदख है वो काफी जागडुक हो चुके हैं देखे जो भी लोग आ रहे हैं यहां पर उनको पहले तो सबसे पहले सेनेटाइस किया जा रहा है सेनेटाइजर देखे उनने सेनेटाइस किया जा रहा है उसके बाद देखे उनकी स्क्रीनिंग की जा रही है यह एक मशीन यहाँ पर आई है जिसमें स्क्रीनिंग की जाती है और टेंपरेचर देखा जाता है कि टेंपरेचर कितना है अगर टेंपरेचर 98 से जाता होता है तो उन्हें तुरंद बोला जाता है कि आप जांच कराएं देखिए जो लोग आते हैं उन्हें रोका जाता है उन दूसरे से दूडी बनाये रखें, तथा आवश्यक किसी चीजों को ना चुएं, तो यह साफ संदेश देने की कोशिश की गई है, मंदिर प्रबंदन की तरब से, कि आप जो हैं कुरोना से बचाओ के लिए किसी चीज को ना चुएं, और दूडी बना के रखें, देखिए ज उसके बाद उनकी स्कैनिंग की जारी है, यह एक मशीन है डिवाइस है, जिसमें टेंपरेचर जो है वो देखा जाता है, यह देखिए यह मशीन है, इसमें टेंपरेचर दिखाता है, अभी 97 दिखा रहा है, अगर इसमें 98 से अधिक जब टेंपरेचर जाता है, तो उनको ब बचाओं के कारे हैं, सरकार की तरफ से वो लगतार चलाए जा रहे हैं, लेकिन मंदिर प्रबंदक जो है, वो काफी मुस्तेद है, वो पूरी तैयारी कर रखी है, उन्होंने मंदिर में काफी संख्या में लोग आते हैं, हलाकि लोगों का आना तो कम हो चुका है, अभी आरती की समय है, इसके बाल आरती के बाद जो मंदिर है, वो बंद हो जाता है, लेकिन मंदिर प्रबंदन ने पूरी तैयारी कर रखी है, किसी तरह का कोई इंफेक्शन करोना वाइरस का मंदिर पडिशर में ना पहुंचे, या जो लोग हैं, कोई अगर उन्हें करोना वाइरस का थोड़ा इंफेक्शन है, वाइरस है, तो वो यहाँ पे ना आएं, और दूसरे लोग उससे प्रबावित ना हो पाएं, देखिए, आज से यह शुरूख की गई है, स्क्रीनिंग, इसमें टैंपरेचर देखा जाता है, उसके बाद लोगों को अंधर जाने दिया जाता है, तो कह सकते हैं कि हमने आपको तमाम जो जगह है, एरपोर्ट हो, स्टेशन हो, सभी की तस्वीरे दिखाई, वीज्वल दिखाई आपको, वहाँ लोगों से भी बात की, कि क्या कुछ होता है वहाँ, किस तरीके से वहाँ भी चीजों को समालने की कोशिश की जारी है, सेनेट उन्हें बचाया जाए, इसी को लेकर के जो तमाम कवायत है, वह जारी है, और सभी को निर्देश दिया जारा है, कि आप जाएं, लाइन में लगके, थोड़ी दूरी बनाये रखें, सभी से, आप लोग एक दूसरे में ना सटें, और किसी भी चीजों को अनावश्यक ना मतलब अगर जरूरी है, तभी किसी चीजों को चुएं, अगर अधिक जरूरी नहीं है, तो चीजों को ना चुएं, सभी को यह इंटर्देश दिया जारा है, उनकी स्कैनिंग की जारी है, उनका टेमपरिचर देखा जारा है, उसके बाद उन्हें अंधर भेजा जारा है, जो तमाम सुरक्षा जाच होती है, पहले तो वो किया जाता है, अगर कोई शमान लेके आते हैं, तो उसके बाद उनके हाथों को सेनिटाइज किया जाता है, चाए वो महिला हों या पुडूश हों, सभी के साथ ये प्रोसेस चलता है, और महबीर मंदिर में जो है, इसकी श अगर घंटी भी बजाते हैं, तो कोशिस करें कि कम बजाएं, क्योंकि और अगर बजाते भी हैं, तो सेनिटाइज करें और उसके बाद ही बजाएं, देखें तो जमाम लोग हैं, जो आ रहे हैं, उनको स्कैन किया जा रहा है, उनका टैंपरेशर मेजर किया जा रहा है, उस वो उनको सजेस्ट करते हैं कि आप घर जाए या फिर आप हॉस्पिटल में जाकर करके आप एक पर संपर करें अपना इलाज कर गए जितने लोग आते हैं सभी का किया जाता है और सेनिटाइस किया जारा है जो मंदिर प्रबंदक है वो पूरी तरीके से त्यार है किसी तरह की कोताई नहीं बढ़ती जा रही है हर जो आने जाने वाले लोग हैं उनकी जाचकी जा रही है कि उनका body temperature जो है वो ठीक है कहीं उने बुखार तो नहीं है क्योंकि कुरोना वाइरस से अभी बचने की जुरुत है तो जो तमाम लोग हैं कह सकते हैं बिहार के भारत के वो काफी जागड़ुक हो चुके हैं काफी कम ट्रेवल कर रहे हैं आना जाना भी काफी कमर कर रहे हैं और कोशिश यही कर रहे हैं कि अधिक gathering ना हो क्योंकि gathering में जाने से इसका संक्तमन जो है वो बढ़ सकता है तो एक तरह सके हैं कि हन्वान मंदिर ने पूरी तयारी कर ली है करोना वायरस से लोगों को बचाने के लिए और जो लोग हैं जिनको करोना वायरस अगर है तो वो मंदिर में ना आएं और जो पूरी कवायत एक तरह सके हैं वो पूरी है और मंदिर प्रमंदक पूरी मुस् है फिलाल के लिए इतना ही अधिक अप्डेट्स के लिए देखते रहे न्यूज पॉर्णेशा नमस्कार